नमस्कार, इस वीडियो में हम समझेंगे कि सरकारी जॉब में सैलरी की गणना किस प्रकार से की जाती है, ग्रोस सैलरी क्या होती है, नेट सैलरी क्या होती है, किसी भी सरकारी कर्मचारी को कितने पैसे कटवाने होते हैं, यानी कि डिडक्शन क्या होता है, सभी हम स्टेप बाय स्टेप समझने का प्रयास करेंगे। जब भी कोई सरकारी कर्मचारी नियुक्ति पाता है तो उसे दो साल तक निश्चित पेमेंट पर रखा जाता है, लेकिन दो साल के पश्चात उसके स्थायीकरण के पश्चात उसे बढ़ा हुआ पेमेंट दिया जाता है। उस बढ़े हुए पेमेंट में कितनी कटौती होगी और कितना कितनी ग्रोस सैलरी होगी, उसके बाद में उसके खाते में कितने आएँगे, उसकी गणना करने का आधार क्या होता है, इसे हम समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। कोई भी गवर्नमेंट जॉब जब कोई व्यक्ति लगता है तो उसे दो साल के पश्चात उसके ग्रेड पे के अनुसार, किस, क्योंकि सरकारी जॉब में ग्रेड पे के अनुसार आपके वेतन का निर्धारण किया जाता है। सबसे पहले एक मूल चीज होती है जिसे कहा जाता है मूल वेतन, और मूल वेतन का निर्धारण आपके ग्रेड पे के अनुसार होता है। राजस्थान में अगर देखा जाए तो न्यूनतम ग्रेड पे सत्रह सौ रुपये है और अधिकतम ग्रेड पे छह हजार रुपये है। ये हम बात कर रहे हैं सीधी भर्ती की, लेकिन प्रमोशन के पश्चात अलग-अलग ग्रेड पे है वो निर्धारित होते रहते हैं। लेकिन सीधी भर्ती में अगर देखा जाए तो सत्रह सौ न्यूनतम ग्रेड पे और अधिकतम है वो छह हजार रुपये है। इसके साथ साथ बेसिक के साथ साथ किसी भी सरकारी कर्मचारी को महंगाई भत्ता दिया जाता है। महंगाई भत्ता बाजार के अनुसार तय होता है, लेकिन इसमें सरकार द्वारा प्रत्येक छह माह में तीन प्रतिशत, तीन प्रतिशत से चार प्रतिशत तक की बढ़ोतरी की जाती है और ये निर्धारित करता है उस समय के बाजार के भाव के अनुसार। इसके साथ साथ मूल वेतन, मूल वेतन जो आपके ग्रेड पे के अनुसार निर्धारित है, ये दो साल के बाद में आपको मूल वेतन मिलता है, लेकिन इसमें भी बढ़ोतरी होती है। प्रत्येक तीन सा, प्रत्येक साल में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी होती है, जिसके, जिसे इंक्रीमेंट कहा जाता है। H R A, H R A दरअसल मकान किराया भत्ता है, जो किसी भी सरकारी कर्मचारी को रहने के लिए मकान की आवश्यकता होती है, उसे किराए के रूप में सरकार द्वारा मकान किराया भत्ता दिया जाता है। इसके साथ साथ दिवाली पर बोनस किसी भी सरकारी कर्मचारी को साल में एक बार दिया जाता है। और उसके बाद में स्पेशल अलाउंस, स्पेशल अलाउंस उस, उन कर्मचारियों को दिया जाता है जैसे कि हार्ड ड्यूटी हो गया, जैसे कि पुलिस में इस प्रकार के अलाउंस दिए जाते हैं। अतिरिक्त चार्ज के लिए जैसे कि आपने देखा होगा पटवारी है, ग्राम सेवक, ग्राम विकास अधिकारी है, इन्हें कुछ विशेष या फिर अतिरिक्त ग्राम पंचायतों का चार्ज दिया जाता है, तो उन्हें अतिरिक्त चार्ज जो दिया जाता है उसके लिए अलग से अलाउंस दिए जाने का प्रावधान रखा गया है। अब हम ये समझेंगे कि कोई भी एक सरकारी कर्मचारी है, किसी भी एक पद को हम लेंगे और उस पद पर कितनी सैलरी बनती है और कितनी कटौती होगी और उसे अंत में जाकर कितनी नेट सैलरी उनके खाते में आएगी, उसे हम उदाहरण सहित समझने का प्रयास करेंगे। हम एक पद ले रहे हैं व्याख्याता स्कूल शिक्षा, लेक्चरर स्कूल एजुकेशन में दो साल के बाद में, क्योंकि दो साल तक लेक्चरर स्कूल एजुकेशन को इकतीस हज़ार एक सौ रुपये का फिक्स पेमेंट दिया जाता है और दो साल के बाद में उसका बेसिक है वो स्थायीकरण के पश्चात उसका बेसिक हो जाता है चौवालीस हज़ार तीन सौ रुपये। चौवालीस हज़ार तीन सौ रुपये उस बेसिक का वर्तमान में अगर देखा जाए तो चौंतीस प्रतिशत अभी डीए रेट चल रही है, मतलब महँगाई भत्ता रेट है वो चौंतीस प्रतिशत चल रही है। तो ये जो चौंतीस प्रतिशत है इसे हम जोड़ देते हैं चौवालीस हजार तीन सौ के साथ, तो ये कुल हो जाता है पंद्रह हजार बासठ रुपये चौवालीस हजार तीन सौ का चौंतीस प्रतिशत। इसके बाद में H R A, H R A दरअसल क्या है कि आ, किसी भी सिटी में रहने वाले व्यक्ति को मकान किराया भत्ता सरकार की ओर से दिया जाता है और ये एच आर ए अलग अलग सिटीज में अलग अलग है। जो बड़ी सिटी है उनके लिए अभी अठारह प्रतिशत चल रहा है और जो छोटी सिटियां हैं उनके लिए नौ प्रतिशत चल रहा है। इस प्रकार से मिलाकर अगर हम 9 प्रतिशत के हिसाब से देखें एचआरए तो मिलाकर इनकी ग्रोस सैलरी वो बन जाती है तिरसठ हजार तीन सौ उनचास रुपये। मतलब ये किसी भी कर्मचारी की ग्रोस सैलरी है, अधिकतम ये सैलरी बनती है। उसके बाद में कुछ कर्मचारी को कुछ कटौतियां करवानी होती है, कुछ डिडक्शन के बाद में ही उसे नेट सैलरी दी जाती है। तो ग्रोस सैलरी जिसमें basic plus DA plus HRA जुड़कर जो सैलरी बनती है वो ग्रोस सैलरी है और उसके बाद में कुछ कटौतियां सरकार की ओर से की जाती है, सरकार की ओर से की जाती है, लेकिन अंततः उसे सरकार उस कार्मिक को उसे रिटायरमेंट के समय देता है, देती है। अब दरअसल पहली कटौती होती है एसआई। एसआई कटौती आपके फिक्सेशन के दो बाद, फिक्सेशन के उसी वर्ष में मार्च महीने से स्टार्ट होती है और एसआई कटौती अगर आप व्याख्याता की देखें तो न्यूनतम तीन हजार रुपये है और अधिकतम आप पाँच हजार रुपये करवा सकते हैं। उसके बाद में सात हजार रुपये करवा सकते हैं अधिकतम। उसके बाद में टैक्स, क्योंकि जब कोई सरकारी कर्मचारी तिरसठ हजार रुपये महीने की पेमेंट लेता है तो उसके बाद में उसे टैक्स तो कटाना होगा, तो मिनिमम मान के चलिए पंद्रह सौ रुपये वो पर मंथ टैक्स भी कटाता होगा। उसके बाद में जीपीएफ, क्योंकि राजस्थान में अब एनपीएस को बंद कर दिया गया है। अगर एनपीएस होता तो हम ये मानते कि बेसिक प्लस डीए मिलाकर उसका दस प्रतिशत, लेकिन अब जीपीएफ तो मिनिमम मान के चलो अट्ठाईस सौ पचास है, तो इस स्थिति में आप तीन हजार रुपये कटवा सकते हो। अब दरअसल आपके प्रति माह छह सौ अट्ठावन रुपये आरजीएचएस की कटौती होती है, राजस्थान गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम, जो अभी राजस्थान सरकार की ओर से लागू की गई है। अब ये कुल मिलाकर आठ हजार एक सौ अट्ठावन रुपये इसमें आपके कटौती कर दी जाएगी। इस स्थिति में आपका जो नेट पेमेंट है, यानी कि ये जो आपके खाते में क्रेडिट होने वाला है, ये पचपन हजार एक सौ इक्यानवे रुपये है। इस प्रकार से किसी भी सरकारी कर्मचारी के वेतन की गणना इस प्रकार से की जाती है। तीन चीजें इसमें मूल रूप से कार्य करती हैं, बेसिक, डीए और एचआरए, ये सब मिलाकर। और इसमें बेसिक में प्रतिवर्ष तीन प्रतिशत का इंक्रीमेंट और डीए प्रति छह माह में इसकी बढ़ोतरी सरकार की ओर से और एच आर ए पच्चीस प्रतिशत डी होने के बाद दो प्रतिशत एच आर ए बढ़ जाता है। बड़ी सिटी के लिए, छोटी सिटी के लिए एक प्रतिशत एच आर ए बढ़ जाएगा। इस प्रकार से आज हमने समझा कि गवर्नमेंट जॉब में सैलरी की गणना किस प्रकार से होती है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।